सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है रेडमी का Note 9 Pro, ये आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार का। दूसरी तरफ है रेडमी का Note 10, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रेडमी ने चौदह हज़ार का। तो दोनों में एक हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Note 9 Pro के साथ तेरह हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है कवर सिंपल ट्रांसपेरेंट, जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल ही दी गई है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के Note 9 Pro के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वैसे तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। चार्जर भी फास्ट है, टाइप सी केबल भी है और कवर भी दिया गया है। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप एक हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं रेडमी के Note 10 पे तो चौदह हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है, कितना फ़र्क है दोनों में। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं Note 10 को, सबसे पहले आपको मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इसके बाद मिल जाता है एक मिनी बॉक्स जिसमें आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है अंदर की तरफ एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है वैसे ही क्वालिटी में कवर, सिंपल ट्रांसपेरेंट है दोनों के साथ। इसके बाद दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, जिसके लेंथ और क्वालिटी दोनों आपको वैसे ही मिल जाती हैं Note 9 Pro की केबल की तरह, और इसके साथ भी आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया केबल दी गई है। इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, ये दोनों में खूबी है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है Note 9 Pro के चार्जर की तरह। लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो मिल जाता है, लेकिन बॉक्स के अंदर आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर नहीं दिया गया। इसके साथ मिलता है 33 वाट का। तो चार्जर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है Note 9 Pro से Note 10 के साथ। तो दोस्तों देखा जाए तो एक खूबी इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है चार्जर की, बाकी इसकी कीमत भी एक हज़ार ज़्यादा है। तो रेट के हिसाब से आपको बॉक्स के कंटेंट्स दोनों के साथ काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन मिल जाता है वाइट और ब्लैक कलर, आप देख सकते हैं Note 9 Pro का वाइट कलर है और ब्लैक कलर मिल जाता है आपको Note 10 में कुछ इस तरीके के लुक में। दोनों के डिज़ाइन बहुत ज़्यादा शाइनी है, लुक वाइज दोनों बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लेकिन दोस्तों Note 9 Pro के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, Note 10 के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। तो क्वालिटी जो है डिज़ाइन की वो Note 9 Pro की ज़्यादा बढ़िया है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Note 9 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं। इसमें मेन कैमरा है पहला 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, तीसरा 5, चौथा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 10 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं। इसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Redmi के Note 10 के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं, फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में Note 9 Pro और भी ज़्यादा अच्छा है, कीमत भी 1000 कम है और इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही कैमरा दिया गया है Note 10 की तरह। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे कलर और कैमरे का डिज़ाइन मुझे बैक साइड से ज़्यादा बढ़िया लगा Note 10 का ही, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो Note 9 Pro में ज़्यादा बढ़िया दी गई है, ग्लास डिज़ाइन गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, इस वजह से मुझे इसका डिज़ाइन ज़्यादा बेटर लगा Note 10 से। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Note 10 के अंदर आपको 6.43 इंच की डिस्प्ले दी गई है, तकरीबन साढ़े छः इंच की। Note 9 Pro के अंदर आपको 6.67 इंच की डिस्प्ले मिल जाती है, साढ़े छः इंच से और थोड़ी सी ज़्यादा ही। तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर Note 9 Pro ज़्यादा बड़ा है। बाकी दोस्तों बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस दोनों में कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। अंदर से चलाने में दोनों ही मोबाइल एक जैसे ही लगते हैं, चाहे आप Note 9 Pro ख़रीदें या फिर Note 10, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। दोस्तों यूज़र इंटरफेस मुझे दोनों ही मोबाइल्स का नॉर्मल ही लगा, बाकी आपकी पसंद की बात है अंदर से Features आपको देखने में इन दोनों के कैसे लग रहे हैं। अब दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोस्तों Note 9 Pro के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है full H D plus. Note 10 के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है फुल एच डी प्लस। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो Note 10 के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। डिज़ाइन अगर आप देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, दोनों के अंदर डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में, लेकिन Note 10 के कैमरे का जो साइज़ है वो और ज़्यादा छोटा है। हालांकि डिस्प्ले साइज़ को लेकर ज़्यादा बड़ा है Note 9 Pro, लेकिन दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो उसके अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। Note 10 के अंदर आपको डिस्प्ले बहुत ज़्यादा बढ़िया दी गई है Note 9 Pro से। डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर Note 10 ही ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को तो सिम की ट्रे दी गई है दोनों में इस तरफ। दोनों के अंदर अच्छी खूबी ये है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। साइडों से बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है Note 9 Pro की। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। टाइप सी पोर्ट दिया गया है दोनों के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों मोबाइल्स में आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, I R blaster मिल जाता है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप दोनों से चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों Note 10 में आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं, ये इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है।
दोस्तों Note 9 Pro में आपको मिलती है तेरह हज़ार में चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, चौदह हज़ार में दी गई है नोट टेन के अंदर छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। वैसे रेडमी का नोट टेन आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज के अंदर भी मिलता है, उसकी कीमत और कम ही है बारह हज़ार, Note 9 Pro से एक हज़ार और सस्ता ही है। लेकिन दोस्तों अभी उसकी सेल स्टार्ट नहीं हुई, अभी आपको यही अवेलेबल मिलता है ऑनलाइन। बाकी दोस्तों दोनों के अंदर आपको Note 9 Pro में आपको एंड्रॉयड का टेन वर्जन दिया गया है, इलेवन वर्जन आपको मिल जाता है बिल्कुल लेटेस्ट नोट टेन के अंदर। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Note 9 Pro के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की, नोट टेन के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में दोनों बढ़िया हैं और भी ज़्यादा बढ़िया है नोट टेन क्योंकि इसके साथ आपको चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Note 9 Pro में आपको दिया गया है Snapdragon seven twenty G processor, Note ten के अंदर आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी एट processor. अब देखिए दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस अगर आपको बढ़िया चाहिए तो इन दोनों मोबाइल्स के कंपैरिजन में ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का Note 9 Pro ही। इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो, तो आप नोट टेन खरीदिएगा। क्वालिटी इसके अंदर आपको डिस्प्ले की ज़्यादा बढ़िया दी गई है, एमोलेड डिस्प्ले है, कलर्स के अंदर आप देख सकते हैं फ़र्क काफ़ी ज़्यादा है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो वैसे तो डिज़ाइन में दोनों बढ़िया हैं, ज़्यादा बढ़िया वैसे नोट टेन का डिज़ाइन ही है, काफ़ी लेटेस्ट डिज़ाइन मिल जाता है कैमरा का इसके अंदर आपको। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है डिज़ाइन की क्वालिटी वो आपको Note 9 Pro के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो मैं आपसे यही कहूँगा अच्छे डिज़ाइन के लिए आप Note 9 Pro खरीदिएगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप कम कीमत में Note 9 Pro लीजिएगा, कीमत भी एक हज़ार कम है और इसके अंदर आपको कैमरा काफ़ी बढ़िया दिया गया है नोट टेन की तरह। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो भी आप Note 9 Pro खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले तो, तो आप नोट टेन ही खरीदिएगा, इसके अंदर कोई कंपटीशन नहीं है। नोट टेन डिस्प्ले को लेकर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखा जाए तो दोनों के अंदर आपको जो खूबियाँ मिलती हैं वो कम कीमत में ज़्यादा दी गई हैं Note 9 Pro के अंदर। तीन चीज़ों में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। एक तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और तीसरा इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। कीमत भी एक हज़ार कम है। नोट टेन के अंदर दो खूबियाँ हैं, एक तो इसके साथ चार्जर ज़्यादा फास्ट है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो अगर आपको डिस्प्ले और चार्जर फास्ट चाहिए तो आप नोट टेन लीजिएगा। बाकी दोस्तों सारी चीज़ें आपको Note 9 Pro के अंदर एक हज़ार कम कीमत में क्वालिटी वाइज ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं, डिज़ाइन की क्वालिटी, कैमरा और बढ़िया प्रोसेसर।
वैसे दोस्तों मुझे इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा लगा Note 9 Pro ही। इसकी जो इन हैंड फील है, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो ज़्यादा बेटर लग रही है Note 10 से। मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो आप Note 9 Pro खरीदिएगा। बाकी दोस्तों अभी Note 10 की सेल भी स्टार्ट होगी चार जी बी रैम वाले वेरिएंट की, जिसकी कीमत होगी बारह हज़ार के आसपास। तो मैं आपसे कहूँगा आप उसका वेट करिएगा, चौदह हज़ार में Note 10 न लेके तेरह हज़ार में Note 9 Pro लीजिएगा। बाकी जब ये अवेलेबल हो जाए बारह हज़ार में चार जी बी रैम वाला वेरिएंट तो आप Note 10 ले सकते हैं। Note 10 अगर आप बारह हज़ार में लेते हैं, मुझे रेट के हिसाब से तभी इसके Features बहुत ज़्यादा पसंद आए, क्योंकि quality wise Note 9 Pro फिर भी कुछ चीज़ों में ज़्यादा बढ़िया ही है। हालांकि इसकी कीमत एक हज़ार और ज़्यादा ही होगी Note 10 से, लेकिन दोस्तों फिर भी ये मोबाइल एक्चुअल में बेटर ही है, बस डिस्प्ले को छोड़कर। तो मैं आपसे यही कहूँगा आप बारह हज़ार में Note 10 का वेट कर लीजिएगा, जब इसका वेरिएंट लॉन्च हो जाए तब आप ये ले सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप चौदह हज़ार में लेने की सोच रहे हैं तो मुझे तेरह हज़ार में Note 9 Pro quality wise ज़्यादा बेटर लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।